तो आप सबको नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आमतौर पे मैंने आपको कई कहानियां सुनाई और एवरेज जितने क्राइम स्टोरी टेलर हैं, जितने न्यूज़पेपर हैं, जितने न्यूज़ चैनल के माध्यम से लोग खबरों को पढ़ते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, कहीं ना कहीं से हर जगह हनी ट्रैप और भी लोगों को फंसा के पैसे लूटने की जितनी चीज़ें हैं वो तमाम चीज़ें लोग देखते हैं, देखते भी हैं और comment भी करते हैं, सोचते भी हैं कि ये चीज़ें गजब होती हैं, लोग कैसे फंस जाते हैं, मैं तो कभी नहीं फंसूंगा। लेकिन न जाने क्यों जब अपनी बारी आती है तो एक तो होता है अंधा यानी धृतराष्ट्र, बेचारे बचपन से ही अंधे थे, और एक होते हैं गांधारी टाइप, यानी एक उम्र के बाद आंखों पे पट्टी बांध लेना। तो ऐसी गलती लोग करते हैं और करने के बाद फंसते हैं, क्या-क्या उनके साथ होता है आज इस कहानी के माध्यम से आप बखूबी जानेंगे। तो पूरी कहानी क्या है अब आपको सिलसिलेवार तरीके से बताता हूँ। कहानी मध्यप्रदेश की है। मध्यप्रदेश का एक जिला लगता है niwadi जिला, और बात इसी साल 2024 के इसी महीने की कर रहा हूं। इसी niwadi जिले में एक हाईवे गया है, बनगाय हाईवे। काफी बड़ा सा हाईवे है, हजारों गाड़ियां रोज आती जाती रहती हैं। बात 7 अक्टूबर साल 2024 की है। 7 अक्टूबर साल 2024 को इसी बनगाय हाईवे के पास एक लाश मिलती है। आसपास कुछ लोग जा रहे थे, उन्होंने लाश को देखा, उन्हें सोचा कि पुलिस को फ़ोन करते हैं। इसके बाद उन्होंने पुलिस को फ़ोन किया। पुलिस वाले वहाँ पे आते हैं। आने के बाद जब देखते हैं कि एक लाश है तो पहले तो वहाँ से आसपास के लोगों को हटाते हैं, लाश को अपने कब्जे में लेते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। जब चेक करते हैं तो दो तीन चीज़ें वो देखते हैं। पहली बात तो लाश को जलाया गया था, यानी जो मामला था वो लगभग लगभग कत्ल का हो चुका था। पोस्टमार्टम भले नहीं हुआ था, लेकिन लाश को इस हिसाब से जलाना कहीं ना कहीं इस बात का इशारा तो कर रहा था कि मामला कत्ल का है। दूसरी बड़ी बात यह थी कि यह लाश एक आदमी की थी और एक बुजुर्ग की थी, 70 साल 75 साल ऐसे ही कुछ उम्र। और तीसरी बात कि लाश के पास कोई चीज़ नहीं थी। अब ये तीन चीज़ें थी और कोई सबूत नहीं था, और इसी के हिसाब से पुलिस वालों को अब जांच पड़ताल करनी थी। बहरहाल पुलिस वालों ने बॉडी को अपने कब्जे में लिया, पोस्टमार्टम के लिए भेजा। बॉडी का पोस्टमार्टम हुआ। पोस्टमार्टम में पता चला कि जो मरने वाला शख्स है इसकी उम्र लगभग 70 साल के आसपास होगी। इसके सर पे किसी भारी चीज से मारा गया है। वार इतना जख्मी था, इतना गहरा था कि सर पे लगने की वजह से अत्यधिक ब्लीडिंग हुई। ब्लीडिंग होने की वजह से इसकी मौत हुई और फिर पेट्रोल डाल के इसकी लाश को जलाया गया है।
अब ये तमाम चीज़ें पुलिस वाले देखते हैं, मामला पोस्टमार्टम भी चीख चीख के कह रहा था कि कत्ल का है, तो फिर आखिर कातिल कौन है? और सबसे बड़ा सवाल कि आखिर ये मरने वाला कौन है? अब इसी सवाल के पीछे पुलिस वालों को भागना था। सबसे पहले पुलिस वालों ने आसपास के लोगों को बुलाया, उनसे पूछा कि आपने किसी को यहाँ पे कुछ करते हुए देखा है? क्योंकि आमतौर पे कई बार ऐसा होता है कि कोई क्राइम कर रहा हो या फिर लाश को फेंक रहा हो, कोई ना कोई चश्मदीद मिल जाता है, और अगर मिल जाता है तो फिर आसानी हो जाती है कि इसको सुलझाने में, चूंकि वो शिनाख्त कर देता है। अब आसपास के लोगों से जब पुलिस वालों ने पूछा तो उन्होंने इनकार कर दिया और कहा कि नहीं साहब, हमने तो कुछ नहीं देखा। पुलिस वालों की थोड़ी धड़कनें और बढ़ी। उन्होंने आसपास के लोगों से पता किया और आसपास के थानों में देखा कि क्या कोई मिसिंग कंप्लेन या फिर कुछ और। इत्तेफाक देखिए कि कहीं भी किसी भी थाने में ना ही कोई मिसिंग कंप्लेन थी, ना ही किसी के पास कोई जानकारी थी, और लाश भी लगभग जल चुकी थी, तो तस्वीर भेज के कहीं शिनाख्ती भी पॉसिबल भी नहीं थी। अब पुलिस वाले बड़े हैरान हुए कि यार या तो कोई कंप्लेन हो कम से कम मरने वाले की साइड से, तो हमारा कुछ मामला बने, या फिर लाश की कोई एक ठीक ठाक शक्ल हो जिसको हम तमाम ग्रुप्स में भेज सकें और पता कर सकें कि भाई इस शक्ल का आदमी यहाँ पे मिला है, उसकी लाश मिली है, अगर किसी के घर का कोई गायब हो तो आके शिनाख्त कर ले। सामने से कोई मिसिंग कंप्लेन है नहीं, लाश की ऐसी हालत है नहीं कि हम कुछ पता कर सकें, तो फिर क्या करें। अब पुलिस वाले बड़े चक्कर में। बहरहाल उन्होंने ठान लिया कि इस केस को हम सुलझा के रहेंगे। इसके बाद पुलिस वाले आसपास के तमाम थानों में इत्तला करते हैं, अलग-अलग जगहों पे जाके पता करते हैं, पड़ताल करते हैं, आसपास के लोगों से पूछताछ करते हैं। और इसी दौरान पुलिस की एक टीम उस क्राइम सीन पे फिर से जाती है कि कुछ मिल जाए। किस्मत साथ देती है। जब दोबारा पुलिस वाले जाते हैं तो वहां पे दो चीज़ें मिलती हैं, एक आधा जला हुआ मोबाइल फ़ोन और एक आधा जला हुआ आधार कार्ड। यानी आधार कार्ड ऐसा जिसमें एड्रेस जल गया था और नाम जल गया था, और मोबाइल फ़ोन ऐसा कि जल के उसका जो ऑन होने की क्षमता थी वो ख़त्म। अब पुलिस वाले फिर परेशान। बहरहाल इतनी चीज़ें मिल गई थी तो उन्हें एक उम्मीद लगी कि चलो कुछ ना कुछ चीज़ें मिली हैं तो कुछ ना कुछ केस में आसानी होगी। पुलिस वालों ने मोबाइल फ़ोन को अपने टेक्निकल टीम को दिया और कहा कि इससे अगर कुछ डाटा मिल पाए तो बताओ। पुलिस वालों ने जब टेक्निकल टीम को फ़ोन दिया तो टेक्निकल टीम ने उस फ़ोन में जितने नंबर सेव थे उनको चेक किया और सिम के मालिक के बारे में पता किया। जब पता किया तो पता चला कि सिम के मालिक का जो नाम है वो घनश्याम कुशवाहा है, उम्र लगभग सत्तर साल, और जो एड्रेस दिया है वो दिया है उत्तर प्रदेश में एक जगह लगती है बेहद मशहूर झांसी।
और इसी झांसी में एक थाना लगता है, उल्दन थाना। ये सिम उल्दन थाने के रहने वाले घनश्याम कुशवाहा की है। अब उम्र चेक की तो उम्र भी लगभग मैं सत्तर साल, इधर डॉक्टरों ने बताया कि मरने वाले की भी उम्र लगभग सत्तर साल। पुलिस वालों ने कहा कि चलो कम से कम उम्मीद है कि मरने वाले की शिनाख्त हो गई। पुलिस की एक टीम झांसी जाती है उनके घर पे, उनको इत्तला करती है। इत्तला करने के बाद उनको अपने साथ लेके आती है घनश्याम कुशवाहा की फैमिली वालों को। अपने साथ जब लाती है, लाने के बाद बॉडी की शिनाख्त करवाती है कपड़े वगैरह के माध्यम से, लाश की शिनाख्त हो गई। परिवार वालों को लाश सौंप दी गई, पूरा मामला समझाया गया। परिवार वाले शुरू में तो यकीन ही नहीं कर रहे थे कि लाश उनके घर की है, लेकिन जब पुलिस ने तमाम सबूत दिखाए, कपड़ों को दिखाया, तब यकीन हुआ। बहरहाल परिवार वाले लाश को अपने साथ लेके जाते हैं, अंतिम संस्कार करते हैं। इधर अब पुलिस वाले जांच पड़ताल शुरू करते हैं परिवार वालों से ही कि भाई आपको किसी पे डाउट है, किसी पे संदेह है, क्योंकि आपके घर के फैमिली मेंबर के साथ ऐसा हुआ है। जब परिवार वालों से पूछा तो परिवार वालों ने साफ मना कर दिया और कहा कि साहब हमें किसी पे कोई डाउट ही नहीं है। अब पुलिस वाले बड़े चक्कर में, उन्होंने कहा कि ठीक से याद कर लीजिए, कभी किसी से कोई दुश्मनी रही हो, जहां ये काम करते थे वहां किसी से कोई झगड़ा रहा हो या फिर कोई और बात विवाद, तो बताइए, चूंकि बिना वजह के कोई ऐसे कत्ल क्यों करेगा, कोई लाश यूं ठिकाने क्यों लगाएगा, जलाएगा क्यों? अच्छा, पुलिस वालों के मन में एक डाउट और आ रहा था कि कहीं ऐसा तो नहीं कि परिवार का ही कोई सदस्य शामिल हो। बहरहाल अलग अलग सवाल, जवाब कोई नहीं। इसी बीच जो वहाँ के एसपी साहब थे, उनके दिमाग में एक आइडिया आता है। उन्होंने सोचा कि अगर कोई आदमी है, वो झांसी का रहने वाला है, उसकी लाश मध्य प्रदेश के niwadi जिले में मिलती है, तो कई किलोमीटर का ये फासला है, कायदे से कहें कई सौ किलोमीटर का। इस फासले को तय करने के लिए किसी न किसी माध्यम का उपयोग हुआ होगा, कार होगी, बाइक होगी। तो एक काम करते हैं, चेक करते हैं कि कौन सी ऐसी गाड़ियां हैं जो झांसी से चली और niwadi के इस बनगाए हाईवे तक आई। अब इसको चेक करने का एकमात्र तरीका था कि पूरे रास्ते के कैमरों को खंगाला जाए। पुलिस वालों ने पूरे रास्ते के कैमरों को खंगालने का फैसला किया। तमाम कैमरों को चेक किया, तमाम अलग-अलग गाड़ियों को जीरो इन किया, उनसे पूछताछ किया कि आप कौन हैं, कहाँ से आ रहे थे, कहाँ से जा रहे थे। लगभग 24 घंटे तक 150 से ज़्यादा कैमरों को खंगालने के बाद अंत में पुलिस की रंगत दिखती है, जो मेहनत थी वो रंग लाती है। एक बाइक पे ये बुजुर्ग एक लड़की और एक लड़के के साथ जाता हुआ दिखाई देता है। इसी दौरान घनश्याम जो कुशवाहा थे उनकी कॉल डिटेल जब निकाली जाती है तो एक नंबर मिलता है और ये नंबर भी किसी लड़की का था जिसका नाम सोनिया था।
अब तमाम चीज़ें जब मिली उसके बाद पुलिस वालों ने कहा कि अब सोनिया को उठाओ पहले। पुलिस वालों ने सोनिया को उठाया, उसका एड्रेस निकाला, आगरा तक टीम दौड़ाई, वहां से उसको गिरफ्तार किया। जब गिरफ्तार किया तब पूरी कहानी शीशे की तरह साफ हुई और इस कहानी को जब पुलिस वालों ने सुना तब पता चला कि दुनिया में कितनी लालच और कितनी हवस भरी हुई है। पूरी कहानी एक साल पहले की है। दरअसल कुछ टाइम पहले की बात है, जो घनश्याम कुशवाहा थे रेलवे में जॉब किया करते थे। अब ठीक ठाक नौकरी थी, ठीक ठाक पैसे थे, घर वाले भी काफ़ी खुश रहते थे, ना किसी से कोई लड़ाई ना किसी से कोई झगड़ा, फैमिली मेम्बर काफ़ी प्यार करते थे। रिटायर हुए, ठीक ठाक पैसा भी मिला, पेंशन भी हुई, तमाम चीज़ें बिल्कुल बढ़िया चल रही, परिवार वाले इज्जत कर रहे हैं, घर परिवार पूरा सुखी तरीके से रह रहा, जेब में पैसा है, ना कोई बीमारी ना कोई रोग। इसी दौरान अब घनश्याम कुशवाहा जब रिटायर हुए, रिटायर होने के बाद अकेलापन उनका जीवन में आ गया। तभी उसकी ज़िंदगी में एक लड़की आती है जिसका नाम था सोनिया। सोनिया एक तीस साल की लड़की, साठ साल का ये बुढ़ा, तीस साल की लड़की, कायदे से और उम्र हो गई होगी, पैंसठ साल का ये आदमी। सोनिया ज़िंदगी में आती है, आने के बाद दोनों दोस्त बनते हैं, दोस्ती आगे बढ़ी, दोनों एक दूसरे के करीब आ गए। आलम यह हुआ कि एक साठ पैंसठ साल का बुजुर्ग इंसान एक तीस बत्तीस साल की लड़की को डेट कर रहा था। दोनों बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की तरह रहने लगे, दोनों एक दूसरे से प्यार भरी बातें करने लगे। घनश्याम कुशवाहा प्यार में अंधे हो गए, लेकिन उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि आखिर एक तीस साल की लड़की उनके प्यार में क्यों पागल हो गई। घनश्याम को लग रहा था कि उनका नेचर इतना अच्छा है कि ये लड़की उनको पसंद करती है, लेकिन असल सच्चाई कुछ और थी। बात आगे बढ़ी, दोनों एक दूसरे के करीब आए। इसी दौरान एक लड़का और आता है जिसका नाम था रोहित, और कायदे से जो रोहित था वो सोनिया का बॉयफ्रेंड था। दोनों एक बार जब मिलते हैं और रोहित को पता चलता है कि वो घनश्याम कुशवाहा को डेट कर रही है, उसके साथ अफेयर में है। रोहित काफ़ी नाराज होता है और नाराज होने के बाद कहता है कि देखो ऐसा है, अगर तुम उस बुढ़े से संपर्क में रहोगी तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा और तुम्हें कहीं का भी नहीं छोड़ूंगा। सोनिया जब ये बात सुनते सुनने के बाद कहती है कि यार तुम पागल हो, उस बुढ़े खूसट के साथ मैं क्यों रहूंगी, मुझे तो बस उसके पैसे से मतलब, उसको पेंशन मिलती है, रिटायर हुआ तो कई लाख रुपए उसे मिले, तो बस उस पैसे पे मैं ऐश कर रही हूँ। अब ये बात जब रोहित सुनता है तो कहता है कि देखो जितने पैसे तुम्हें लेने थे ले लिए और जितने पेंशन के पैसे मिलने थे मिल गए, अब उसको छोड़ दो और मेरे पास वापस आ जाओ। अब ये बात जब सोनिया सुनती है तो कहती है कि यार कैसे। तब उसने प्लान बनाया कि काम करो, इसको मार ही दो, जिंदा रहेगा, फ़ोन करेगा, मैसेज करेगा, परेशान करेगा, इसको मार दो और पैसे लेते रहेंगे हम लोग। तो फिर मारने का प्लान बन गया, लेकिन मारना कैसे है ये भी नहीं पता। तब इसके लिए इन्होंने एक प्लान बनाया। सबसे पहले प्लान ये बना कि रोहित जो है वो उत्तर प्रदेश से बाहर मध्य प्रदेश में रहेगा।
फिर सोनिया को कहा गया कि तुम चारा डाल के उसको लेके आओ। सोनिया फोन करती है, फोन करके इसको बुलाया गया। घनश्याम कुशवाहा रात के अंधेरे में निकलता है, परिवार वालों को धोखा देके उनको छोड़ के निकलने के बाद जैसे ही सोनिया के साथ आगे बढ़ता है, आगे हाईवे के पास उसको <clears throat> रोहित मिलता है। रोहित जैसे देखता है बाइक पे वो भी बैठ जाता है। थोड़ी दूर तक ये लोग जाते हैं। सोनिया बताती है कि मेरा भाई है, कोई दिक्कत नहीं। घनश्याम कुशवाहा समझ नहीं पाता। ये लोग जैसे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, सुनसान इलाका देख के बाइक रोकी जाती है, तीनों लोग उतरते हैं। उसके बाद एक डंडे से घनश्याम कुशवाहा के सर पे मारा जाता है, वहीं पे मर जाता है। उसके बाद पेट्रोल डाल के जला दिया जाता है, तमाम डॉक्यूमेंट जो थे उनको फेंक दिया जाता है, लेकिन फेंकने के दौरान ही मोबाइल फ़ोन और आधार कार्ड वहीं गिर जाता है और तब जाके इस पूरे केस का खुलासा हुआ। तो इस पूरी कहानी में आप तीन चीज़ देखिए। एक साठ साल का इज्जतदार बुजुर्ग जो आराम से दस बीस साल जो जिंदगी थी उसको आराम से गुजारता, ये ना करके एक तीस साल की महिला के चक्कर में पड़ा। एक रोहित नाम का लड़का जिसकी गर्लफ्रेंड गोल्ड डिगर थी, उसको पता था कि वो पैसों के लिए बाकी मर्दों के पास जा रही है, सो रही है, संबंध बना रही है। इसके बावजूद भी वो चाह रहा था कि उसकी गर्लफ्रेंड उस बुढ़े को छोड़ के इसके पास आ जाए। मतलब ऐसे हाल में भी वो स्वीकार करने को तैयार था, ये सोचने को तैयार नहीं था कि अगर <coughs> कल को ये मेरे साथ ऐसा करे तो क्या होगा। एक महिला जिसके पास एक बुजुर्ग था, ऑप्शन था, लालची थी तो ठीक था, लेकिन फिर वो बॉयफ्रेंड के कहने पे उसका ही कत्ल करने को आमादा हो गई। पैसे के चक्कर में पहले वहां गई, फिर प्यार के चक्कर में इधर आई और फिर अंत में कहीं की नहीं रही। तो आप सोच के देखिए कि दुनिया में कैसे कैसे लोग हैं। खैर, फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आते हैं कल के सवाल पे। कल का मेरा सवाल था कि भारत में, कायदे से कहें आज़ाद भारत में, अब तक टोटल कुल कितने लोगों को फांसी दी गई है। अब इस सवाल का जो जवाब है उसको कई लोगों ने दिया है। सबसे पहले दिया है शिव पटेल जी हैं वाराणसी से, राजीव सहानी जी हैं और तौसीफ़ खान जी। इन्होंने कहा कि भाई मुझे नहीं आता, तो कोई बात नहीं, अभी मैं बता देता हूँ तौसीफ़ भाई। बहरहाल आपने कमेंट किया, उसके लिए आपका कोटि कोटि धन्यवाद। विजेंद्र सिंह जी हैं, अवंती होरो जी हैं, इन तमाम लोगों ने सही सही जवाब दिया। तो अब तमाम लोगों को बिल्कुल दिल से हार्दिक शुभकामनाएं। ऐसी अपना ज्ञान बढ़ाइए, हम सबका ज्ञान बढ़ाइए। वो एक्चुअल जो फिगर है फांसी देने का वो टोटल 57 है। अब तक टोटल सत्तावन लोगों को फांसी दे दी गई है, यानी फंदे पे चढ़ा दिया गया है। अब फिर एक सवाल मैंने घुमा के उसमें पूछा था कि अच्छा सत्तावन लोगों को तो दे दी गई, लेकिन अब तक कितने लोगों को आदेश हुआ कि इनकी फांसी दी जाए। तो कायदे से अगर मैं सही आंकड़ा आपको बताऊं तो ये आंकड़ा कई हजार है, दस बीस पचास हजार तक होगा, क्योंकि लोअर कोर्ट जो है वो लोअर कोर्ट साल भर में 10-15 लोगों को हर जगह की लोअर कोर्ट फांसी दे देती है, बाद में हाई कोर्ट उसको चेंज कर देता है। तो अगर इस आधार पर देखें तो कई हज़ार हैं, लेकिन अगर तीनों कोर्ट से अगर देखा जाए कि तीनों कोर्ट यानी लोअर कोर्ट यानी सेशन कोर्ट, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने कितनों को फांसी दी, तो ये आंकड़ा कुछ 1400 से 1500 के बीच है। एक्चुअल फिगर चेंज होता रहता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि फांसी होती है फिर उसको माफ़ कर दिया जाता है। जैसे एक गव्वी सिस्टर को फांसी की सज़ा हुई थी, लेकिन फिर फांसी उनको दी ही नहीं गई, कहीं से भी उनको मर्सी पिटीशन भी एक्सेप्ट नहीं हुआ, लेकिन इतना लेट कर दिया कि फिर उन्होंने बाद में मर्सी पिटीशन फाइल किया अभी एक दो साल पहले, 2002 में उनको फांसी हुई थी। कितने दिन से फांसी की सज़ा मिली है तो हम ऑलरेडी मर ही चुके हैं, तो हमें फांसी देने का क्या मतलब, तो कोर्ट ने माफ़ कर दिया। तो ये फिगर चेंज होता रहता है, लेकिन 1400 से 1500 की ये बीच फिगर है जिसमें लोगों को सजाए मौत तीनों कोर्ट से दे दी गई है और मैक्सिमम जो पेनल्टी है वो भी सजाए मौत ही है हमारे आईपीसी में, सीआरपीसी में। तो जिन लोगों ने सही जवाब दिया उनको दिल से आभार कि आप ऐसे ही ज्ञान बढ़ाते रहिए, अपना भी, हम सबका भी। अब आते हैं आज के सवाल पे, और आज का सवाल कहीं ना कहीं बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिस हिसाब से इसराइल और ईरान लड़ रहे हैं और ये पूरा मामला और कायदे से फिलिस्तीन से लड़ाई उसमें ईरान कूदा है, पूरा मामला जो है वो ज़मीन का है और ज़मीन की लड़ाई हमारी चीन से भी है और पाकिस्तान से भी है। तो चीन पाकिस्तान की हालत हम सभी जानते हैं, लेकिन चीन का बहुत कुछ ढका तुपा है। तो आज मेरा आपसे सवाल है कि चाइना के पास टोटल कितने परमाणु बम हैं? अगर आपको पता हो तो कमेंट करके बताइएगा, नहीं पता हो तो कोई बात नहीं, इसका जवाब मैं दे दूंगा। और साथ ही ऐसी कहानियाँ सुनने के लिए आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। डेली सवाल जवाब भी होगा जिससे आपका ज्ञान बढ़ेगा, रोज नई नई कहानियाँ भी आपको सुनने को मिलेंगी। तो अगर आपको पता हो तो कमेंट करके बताइएगा, नहीं पता तो कोई बात नहीं, इसका जवाब मैं कल आपको दे दूंगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी सच्ची कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।